Hello guys, welcome to Medha Haldwani online platform. So guys, आज PhysiCS LEC 02 स्टार्ट हम लोग करने वाले हैं और यहाँ पर बात करेंगे मेजरमेंट की, मापन की आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइज, मूल मापन और व्युत्पन्न मापन ये दो होते हैं। मूल मापन में या मूल मात्रक जो हम बोलते हैं, ये द्रव्यमान केजी, लंबाई एम, समय को सेकेंड में मापा जाता है, ठीक है। मूल मात्रक में द्रव्यमान को केजी, लंबाई मीटर, समय सेकंड। वहीं व्युत्पन्न मात्रक मूल मात्रकों के प्रयोग करके बनाए जाते हैं। बल का न्यूटन, वेग का मीटर प्रति सेकंड, त्वरण का मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, शक्ति का वाट, ऊर्जा का जूल। तो गाइज यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, तो थोड़ा सा इसको याद रखना, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक, ठीक। आगे बात करते हैं सदिश और अदिश राशियों की। सदिश में जो है गाइज दिशा परिमाण दोनों होगा, लेकिन अदिश में केवल परिमाण ही परिमाण होगा, ठीक है ना। अदिश क्या है और सदिश क्या है, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। तो इसकी परिभाषा हम पहले ही जान चुके हैं कि सदिश में दिशा परिणाम दोनों होता है, परिमाण दोनों होता है, जबकि अदिश में परिमाण ही होता है, डायरेक्शन नहीं होता। विस्थापन, वेग, संवेग, त्वरण, बल और चुंबकीय क्षेत्र, ये जो है सदिश हैं। और अदिश राशियाँ जो हैं द्रव्यमान, चाल, दूरी, आयतन, कार्य और शक्ति, ये जो है अदिश राशियाँ हैं। अब आप कर, बात करते हैं मापन पद्धतियों की। तो गाइज मापन पद्धतियों में भी हम बात करेंगे एम के एस पद्धति, सी जी एस पद्धति, एफ पी एस पद्धति और एस आई, ठीक है ना। तो थोड़ा सा इन, इन्हें समझना है तो मतलब कुछ नहीं है, मीटर, ठीक है ना, किलोग्राम सेकेंड, ऐसे ही सेंटीमीटर, ग्राम सेकेंड, ऐसे ही फुट पाउंड करके होता है। तो इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, समझना है आपको। एम के लंबाई का मात्रक एम के एस पद्धति में मीटर, द्रव्यमान का के जी, समय का सेकेंड। वहीं सी जी एस में लंबाई का सेंटीमीटर, द्रव्यमान का ग्राम, समय का सेकेंड। एफ पी एस पद्धति में लंबाई फुट, द्रव्यमान पाउंड और समय सेकेंड, ठीक है। और जो मूल मात्रक हैं सात होते हैं और दो संपूरक मात्रक होते हैं। ऐसा ही मात्रक मूल मात्रक ही होते हैं, ठीक है। और मीटर, किग्रा, केल्विन, कैंडेला, एम्पेयर, मोल, ये जो है इसमें उदाहरण है। अब गाइज आगे बात करते हैं हम लोग मात्रक और भौतिक राशि की। जो प्रकाश वर्ष है गाइज, ये दूरी का मात्रक का इम्पोर्टेंट पॉइंट है। वहीं फैदम समुद्र की गहराई मापी जाती है। ओम भी इम्पोर्टेंट है, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक है, ठीक है, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक है ओम। खगोलीय मात्रक दूरी, डेस आगे है पार्सक दूरी, डेसिमल प्रकाश की तीव्रता के लिए, नॉटिकल मील गाइज समुद्री दूरी के लिए होता है। अगर आपने ज्योग्राफी वाला टॉपिक हमारा पढ़ा होगा तो लेक्चर वन में हमने बात की थी जो ई ई जेड है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन वहाँ पर 200 मील जो है ये नॉटिकल मील करके ये वही दूरी है। नॉट समुद्री गति के लिए आता है, एंगस्ट्रॉम प्रकाश की तरंगदैर्ध्य है। डायोप्टर जो है लेंस की क्षमता के लिए, वहीं पास्कल की बात करें तो दाब के लिए। हर्ट्ज की बात करें तो गाइज आवर्ती, ल्यूमेन, ज्योति फ्लेक्स, बार, वायुमंडलीय दाब, कैलोरी ऊष्मा की मात्रा के लिए, कूलाम विद्युत आवेश के लिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के लिए, कैरेट स्वर्ण की शुद्धता के लिए, न्यूटन बल के लिए, जूल कार्य के लिए, वाट शक्ति के लिए, ठीक है ना। निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। एक वर्ष प्रकाश वर्ष बराबर 9.46 point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर होता है। पॉइंट इंपोर्टेंट है। रिएक्टर पैमाने का प्रयोग किया जाता है तो भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए किया जाता है, तीव्रता के लिए। एक पार्सक में कितने प्रकाश वर्ष होते हैं तो 3.26 प्रकाश वर्ष तरंगे इसमें होती हैं। चलिए आगे बात करते हैं। एक नैनोमीटर में 10 सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है ना। तो याद रखना, जो सितार के तार हैं, सितार के तार की तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। आगे अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों तरंगों को हम लोग पढ़ेंगे। गैस में तरंगें उत्पन्न की जा सकती हैं तो केवल अनुदैर्ध्य तरंगें की जा सकती हैं, सितार में अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं, ठीक है। बीमाएँ, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है गाइज, आने वाले एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिल सकता है। तो यांत्रिकी में लंबाई लेंथ को एल से इंडिकेट करते हैं, मास को एम से और समय को कैपिटल टी, सभी को कैपिटल, ठीक है ना, एल एम टी संकेतों से करते हैं। और यांत्रिकी में प्रयुक्त विभिन्न व्युत्पन्न राशियों को जो है इन घातों के रूप में लिखा जाता है। जैसे क्षेत्रफल है ना, समझिए इसको, लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई को एल से मापेंगे, ठीक है ना, और चौड़ाई को भी एल से, तो एल इंटू एल क्या हो गया गाइस, एल स्क्वायर हो गया, ठीक है। ऐसे ही आयतन की बात करते हैं। आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, तो इसको जो है L L L three L यानी कि एल क्यूब हो जाएगा। समझ में आ गया ना, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, लंबाई को किसमें इंडिकेट कर रहे हैं, एल से। अगर मास होता है एम से एंड समय होता है then T से इसे इंडिकेट करते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर कुछ सामान्य भौतिक राशियाँ दी गई हैं, इनको कवर करते हैं। क्षेत्रफल का होता है एम स्क्वायर, आयतन एम क्यूब, घनत्व के जी एम की पावर माइनस थ्री, चाल एम इंटू प्रति सेकेंड, वेग एम इंटू प्रति सेकेंड स्क्वायर, त्वरण, अच्छा सॉरी ये चाल और वेग दोनों का सेम ही होगा, यहाँ होगा एम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर त्वरण का होगा, बल का होगा गाइस के जी मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, संवेग, ऐसे ही आवेग और ऐसे ही दाब का होगा, ठीक है। इनको आप देख लीजिएगा अच्छे से।
आगे जो हम बात करने वाले हैं गाइस, अब गति, बल एवं कार्य की करने वाले हैं। गति किसे कहते हैं ये तो आप बेसिकली जानते ही हैं कि यदि किसी वस्तु की स्थिति किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलते रहे तो उसे गति अवस्था कहते हैं। वहीं डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन की बात कर रहे हैं, वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है उसे डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। ये जो है गाइज एक सदिश राशि है, इसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है। विस्थापन का मान धनात्मक, ऋणात्मक अथवा शून्य कुछ भी हो सकता है, ये पॉइंट इंपोर्टेंट है। अब बात करते हैं चाल की। कोई वस्तु इकाई समय में जितनी भी दूरी तय करती है उसे चाल कहते हैं। चाल जो है एक अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं वेग और त्वरण की भी, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की। तो वेग कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में जितनी भी दूरी तय करती है उसे उस वस्तु का वेग कहते हैं। यह सदिश राशि और इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। ये धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य कुछ भी हो सकता है। त्वरण किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की उस वेग, वेग परिवर्तन को उस वस्तु का त्वरण कहते हैं। किसी वस्तु के वेग परिवर्तन को उस वस्तु का त्वरण कहते हैं। त्वरण को गाइज स्मॉल ए से प्रदर्शित किया जाता है और इसका ऐसा मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। यदि वस्तु के वेग में बराबर सामान्य समय अंतरालों में बराबर परिवर्तन हो रहा है तो उसका त्वरण एक समान त्वरण कहलाता है। ठीक है, यदि वस्तु के वेग का परिमाण समय के साथ साथ जो है बदल रहा है तो वस्तु का त्वरण धनात्मक होगा। यदि सॉरी बढ़ रहा है तो धनात्मक, यदि परिमाण घटेगा तो ऋणात्मक होगा और इसे मंदन कहते हैं। ठीक है ना, तो याद रखिए। आगे है एक समान त्वरित गति के लिए गैलीलियो के समीकरण। ठीक, तो गाइस ये गैलीलियो के जो समीकरण है, यदि किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग यू से इंडिकेट, त्वरण को ए से, तो दूरी एस, तो समय टी पश्चात उसका अंतिम वेग जो है भी हो जाए, तो ये तीनों नियम याद रखने हैं आपको। V equal to U T, V equal to U plus A T, S equal to U T plus half A T square, V square equal to U square plus two A S. ठीक है, इसको और जो है आगे बढ़ा के जो है S upon M equal to U T plus half A two N minus one, जहां एस एन वस्तु द्वारा एन वी सेकेंड में तय की गई दूरी है। आगे गाइस गति संबंधी ग्राफ को करेंगे, इसे नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। Thank you guys.